नमस्कार, आपका स्वागत है। मंगलवार हनुमान जी का सबसे प्रिय वार होता है और इस दिन hanuman ji ki puja करने से hanuman ji की विशेष कृपा प्राप्त होती है। आप चाहते हैं कि अगर हनुमान जी हर कदम आपकी सहायता करे, आपकी बुरी शक्तियों से, नकारात्मकता से, रोगों एवं बीमारियों से रक्षा करे, तो आप मंगलवार के दिन हनुमान जी की सच्चे मन से पूजा अवश्य करें और इस दिन hanuman chalisa का पाठ करना ना भूले। माना जाता है कि प्रत्येक मंगलवार के दिन hanuman chalisa का पाठ करने मात्र से मनुष्य के जीवन से दुख, दरिद्रता और नकारात्मकता का अंत होता है। आपको बता दें कि हनुमान जी आज भी अपने संपूर्ण रूप से पृथ्वी पर उपस्थित है, क्योंकि उन्हें भगवान श्री राम ने यह वरदान दिया था कि वे कलयुग के अंत तक इस पृथ्वी पर उपस्थित रहेंगे और प्रभु श्री राम के भक्तों की सहायता करेंगे। यदि आप हनुमान जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो मंगलवार के दिन कुछ खास उपाय अवश्य करें। आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे ही उपायों के बारे में जो हमें मंगलवार के दिन अवश्य करने चाहिए और साथ ही ऐसे कुछ कार्यों के बारे में जानेंगे जिन्हें मंगलवार के दिन करने से मनुष्य को दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि शास्त्रों में मंगलवार के दिन इन कार्यों को करना वर्जित माना गया है। इससे मंगल ग्रह का प्रभाव भी मनुष्य के जीवन पर पड़ता है और मंगल के प्रभाव के कारण मनुष्य को दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है। मंगलवार का स्वामी मंगल ग्रह को माना गया है, इसलिए ज्योतिष शास्त्र में मंगलवार के दिन मंगल ग्रह के दुष्प्रभाव से बचकर रहना चाहिए और ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए जिससे उनके जीवन में मंगल का दुष्प्रभाव उत्पन्न हो। तो आइए जान लेते हैं मंगलवार के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें। कहते हैं कि मंगलवार के दिन भगवान श्री राम के मंदिर में अवश्य जाना चाहिए और भगवान श्री राम के साथ hanuman ji ki puja अवश्य करनी चाहिए। ऐसा करने से हनुमान जी अत्यंत प्रसन्न होते हैं। मंगलवार के दिन प्रातःकाल में जल्दी जागकर स्नान आदि करने के पश्चात दक्षिण दिशा की ओर मुख करके hanuman chalisa का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति के जीवन से सभी प्रकार की नकारात्मकता, बुरी शक्तियों का नाश हो जाता है और आने वाले सभी संकट भी टल जाते हैं। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार की शाम को हनुमान जी के मंदिर में जाकर सरसों के तेल का दीपक जलाकर हनुमान जी के मंदिर के सामने बैठकर hanuman chalisa का पाठ अवश्य करें। मान्यता है कि ऐसा करने से मनुष्य के रुके हुए सभी काम बनने लगते हैं। मंगलवार के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करने से हर प्रकार की मनोकामना की पूर्ति होती है। मंगलवार के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करने का शास्त्रों में बड़ा ही महत्व बताया गया है, इसलिए इस दिन पीपल के वृक्ष को जल अवश्य ही अर्पण करें। यूं तो गाय को हर दिन रोटी खिलाना शुभ माना गया है, लेकिन मंगलवार के दिन लाल गाय को रोटी खिलाना शुभ माना जाता है। ऐसा करने से कर्ज से मुक्ति मिलती है। मंगल ग्रह का संबंध लाल रंग से होता है, इसलिए मंगलवार के दिन लाल रंग के वस्त्र अवश्य धारण करें। अगर किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए या नौकरी के लिए या किसी विशेष कार्य के लिए शुरुआत करने जा रहे हैं तो अपने पास लाल रंग की कोई वस्तु अवश्य रखें या फिर लाल रंग के वस्त्र पहनकर अवश्य जाए। इससे उस कार्य में सफलता मिलने की संभावना अधिक बढ़ जाती है। आइए अब जानते हैं मंगलवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए। मंगलवार के दिन काले रंग के वस्त्र पहनना वर्जित माना गया है। इससे शनि का प्रभाव बढ़ता है। मंगल और शनि इन दोनों का संयोग बहुत ही कष्टकारी होता है। इससे मानसिक और शारीरिक कष्ट में वृद्धि होती है। क्योंकि काला रंग शनि देव का प्रतीक है और लाल रंग मंगल ग्रह का प्रतीक है, इसलिए मंगलवार के दिन काले वस्त्र पहनने से वर्जित माना गया है। मंगलवार के दिन उधार लेन देन नहीं करनी चाहिए। मंगलवार के दिन किसी को धन देना या किसी से धन लेना अनुचित माना गया है। इस दिन कर्ज लेना भी अशुभ होता है। इस दिन लिया हुआ कर्ज चुकाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और दिया गया धन वापस मिलना भी असंभव हो जाता है, इसलिए इस दिन ऐसा ना करें। मंगलवार के दिन मांस मदिरा के सेवन से बचना चाहिए, क्योंकि यह दिन हनुमान जी की विशेष पूजा का माना गया है। मंगलवार के दिन मांस मदिरा का सेवन करने से हनुमान जी रुष्ट हो जाते हैं और व्यक्ति के जीवन में रोग एवं बीमारियों का प्रसार हो जाता है, इसलिए मंगलवार को ऐसा ना करें। मंगलवार के दिन धारदार चीजें खरीदना भी अशुभ माना गया है, क्योंकि मंगल ग्रह को युद्ध का देवता माना जाता है। इस दिन चाकू छुरी जैसी चीजें खरीदने से परिवार में वाद विवाद बढ़ सकता है और भाई भाई में शत्रुता बन सकती है। मंगलवार के दिन बाल काटना, शेविंग करना या बाल धोना अशुभ माना गया है। साथ ही नाखून काटने से भी बचना चाहिए। मान्यता है कि इसका असर आपके दिमाग पर पड़ता है, इससे धन और बुद्धि की हानि होती है। शास्त्रों के अनुसार मंगलवार को बाल कटवाने से आयु भी कम होने लगती है। मंगलवार के दिन श्रृंगार का सामान खरीदना भी वर्जित माना गया है। मंगलवार को सौंदर्य प्रसाधन खरीदने से वैवाहिक संबंधों में दरार आती है। सौंदर्य प्रसाधन खरीदने के लिए सोमवार और शुक्रवार का दिन सबसे उपयुक्त माना गया है। मंगलवार के दिन ब्रह्मचर्य पालन करने का विशेष महत्व है। यदि आपकी कोई इच्छा अधूरी है या किसी कार्य में आपको सफलता नहीं मिलती है तो आप प्रत्येक मंगलवार के दिन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन अवश्य करें और शारीरिक संबंध ना बनाएं। तो ये थे वह कार्य जो मंगलवार के दिन नहीं करने चाहिए। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट में और जय श्री राम अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।